और इस मार्केट के अंदर ना एक और बहुत बड़ी खासियत है, अगर आप, मैं पहले, मैंने एक बहुत पहले एक वीडियो बनाया था, शायद मुझे याद आ रहा है। इस मार्केट के अंदर एक बहुत बड़ी खासियत है कि अगर जो जो यहाँ पे अच्छा ट्रेडर होता है ना, मतलब जब आप काम करते हो स्टॉक मार्केट में, इन्वेस्टमेंट करते हो, ट्रेडिंग करते हो, अगर आप अच्छे ट्रेडर हो ना अगर, तो मैं ये दावे से कह सकता हूं कि आप कहीं ना कहीं एक अच्छे इंसान भी हो। ये मार्केट जो है ना, ये आपको अच्छा ट्रेडर, अच्छा इन्वेस्टर बनाने से पहले अच्छा इंसान बनाती है। मुझे इसलिए मार्केट इतनी पसंद है क्योंकि इस मार्केट के अंदर आने में ये आपकी जितनी जो कमियां हैं ना, उसको छान छान के बाहर निकालती है पहले, उसके बाद आपको पैसे देना शुरू करती है, उससे पहले पैसे देना शुरू नहीं करती। हम इंसानों के अंदर सबसे बड़ी जो बुराई होती है ना, वो होती है ईगो। सबसे गंदी जो आदत होती है वो होती है ईगो। इस मार्केट के अंदर आपकी ईगो रोज टूटेगी, रोज। इस मार्केट की इतनी बड़ी खासियत है, ये डेली आपकी ईगो पे चोट करेगी, डेली डेली आपको बोलेगी कि आप गलत हो मानो, गलत हो मानो। हमारे अंदर आदत होती है हम अपनी गलती नहीं मानते, अपने घर में हो, परिवार में हो, फैमिली के साथ हो, दोस्तों के साथ हो, बॉस के साथ हो, किसी के साथ हो, हम अपनी गलती नहीं मानते, हम दूसरे में गलती डालते हैं। ये हमारी बेसिक आदत होती है। और इस मार्केट का पहला कानून ये है कि ये कहती है अपनी गलती मान, उस दिन पैसे दूंगी, जिस दिन तक अपनी गलती नहीं मानेगा ना, पैसे नहीं दूंगी तेरे को। इंसान इस मार्केट के साथ व्यवहार कर करके ना खुद एक अच्छा इंसान बन जाता है। वो कहता है भाई मेरी गलती है। मेरे को आपने कई बार देखा होगा, नोट किया होगा, कई बार यूट्यूब पे भी ऐसे बोलता है हाँ भाई मेरी गलती है, मुझे माफ कर दो। ये माफी मांगने की जो आदत है ना, ये मार्केट से आती है। अपने कई बार अपनी गलती नहीं भी होती तो भी माफी मांग लेते भाई हमारी गलती है, माफ कर दो। एक्चुअल में ये मार्केट आपको वो सिखाती है जो कि आपको आपकी जिंदगी में कई बार आपके पेरेंट्स भी नहीं सिखा पाते, आपकी जिंदगी नहीं सिखा पाती है, मार्केट वो सिखाती है।